हेलो बच्चों, आज हम लोग बात करेंगे एक का नाम कुछ चैप्टर। हेलो बच्चों, आज हम लोग बात करेंगे चैप्टर नंबर टू के बारे में। आपका एग्जाम सामने है तो आप कैसे रिवाइज करो, क्या क्या क्वेश्चन रिवाइज करो इस, इस चैप्टर से कि आपके एग्जाम में पूरा का पूरा क्वेश्चन मिल जाए, कुछ भी छूटे ना। क्योंकि एग्जाम टाइमिंग में सबसे बड़ा टेंशन हमारा यही होता है, क्या रिवाइज करें और क्या छोड़ दें, क्योंकि कम समय में पूरा बुक्स रिवाइज करना होता है तो कुछ टॉपिक हमसे छूट जाता है। तो क्या ऐसा क्वेश्चन छोड़ भी दे कि हमें कोई दिक्कत नहीं हो, एग्जाम में आएगा तो भी हम कर ले जाएंगे। हमारा पूरा प्रयास यही होता है कि रिवीजन ऐसे क्वेश्चन से करें कि जहां से पूरा चैप्टर, पूरे कॉन्सेप्ट भी कवर हो जाए और एग्जाम में आपके आ भी जाए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम आज के चैप्टर से, जो कि टू है, चैप्टर टू। इसका एक्सरसाइज टू पॉइंट वन से हम बात करते हैं। टू पॉइंट वन का यदि आप क्वेश्चन नंबर वन को देखें ना, सारा का सारा जो क्वेश्चन नंबर वन है वह आसान है, एक लाइन का है कि कहता है कि एक्स एक्सिस पे समझो सिंपल कोई भी ग्राफ है, ग्राफ के एक्स एक्सिस जो हमारी होती है उस एक्स एक्सिस पे जितने पॉइंट पे कट कर रहा है कोई भी कोई भी लाइन या कर्व, तो जान जी उतने ही जीरोस होंगे। जैसे आपको पहला देखिए वह एक्स एक्सिस के पैरेलल है, हॉरिजॉन्टल एक्सिस को एक्स कहते हैं, ये वर्टिकल एक्सिस है, तो एक्स एक्सिस के पैरेलल जा रहा है तो कोई कट ही नहीं कर रहा है, तो कितने जीरोस हो जाएंगे, जीरो हो जाएंगे। दूसरा यदि आप ग्राफ को देखिए ना, तो दूसरे ग्राफ से स्पष्ट दिख रहा है कि ये कर्व है, एक कर्व जो है वह क्या कर रहा है, एक पॉइंट पे कट कर रहा है एक्स एक्सिस के, इसलिए जीरोस हमारे कितने हो जाएंगे, वन हो जाएंगे। तीसरी ग्राफ को देखिए तो कोई कर्व ऐसे आ रहा है तो तीन पॉइंट पे कट कर रहा है एक्स एक्सिस को, तो जब तीन पॉइंट पे कट कर रहा है तो कितने जीरोस हो जाएंगे बच्चों, तीन जीरोस हो जाएंगे। यदि हम चौथे क्वेश्चंस को देखें तो चौथा जो है हमारा ऐसे आ रहा है, दो पॉइंट पे कट कर रहा है, दो पॉइंट पे एक्स एक्सिस को कट रहा है तो कितने जीरोस हो जाएंगे, दो जीरोस हो जाएंगे। पांचवें क्वेश्चंस को देखें तो वहां पे चार पॉइंट पे कट कर रहा है तो कितने जीरोस हो जाएंगे, चार हो जाएंगे। लेकिन छठे क्वेश्चन को देखें ना तो वह आ तो रहा ऐसे कट तो टच कर रहा है, कट नहीं कर रहा है, तो टचिंग पॉइंट पे दो जीरोज होता है लेकिन दोनों सेम होते हैं, इसलिए एन सी ई आर टी ने इसमें कहा है कि तीन जीरोज होते हैं। लेकिन ऐसा क्वेश्चन दे दिया और कहा डिग्री ऑफ polynomial आपका कितना होगा, तो भैया डिग्री ऑफ polynomial पांच हो जाएगा। क्यों? क्योंकि दो दो एक जो दो टचिंग पॉइंट है, एक टचिंग पॉइंट पे दो डिग्री काउंट होगी, क्योंकि वहां दो जीरोज है, दोनों सेम है, तो दो क्या होगा, दो डिग्री काउंट होगी, तो टोटल डिग्री ऑफ polynomial कितना हो जाएगा, फाइव हो जाएगा। बट जो आपका जीरोज होगा वो तीन होगा। ये यहाँ पे बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट था ये, क्योंकि यहाँ से एक नंबर का क्वेश्चन आपको ऑब्जेक्टिव में मिलेगा ही मिलेगा। यदि आप ये पूरा देख के इसको आप अच्छे से चले गए तो यहाँ से एक नंबर मिल जाएगा। अब बात आती है हम एक्सरसाइज टू पॉइंट टू की तरफ बढ़े। जैसे जैसे टू पॉइंट टू की तरफ बढ़ेंगे ना, यहां से आपको तीन नंबर का क्वेश्चन मिलेगा, और क्या तीन क्या कभी कभी पांच नंबर भी देके चला जाता है। चैप्टर इस इस एक्सरसाइज का question number one, question number three और question number four five, one three four five, ये पिछले कुछ सालों में आए हुए हैं, इसलिए इन क्वेश्चंस को देख के जाते हो तो आपका पूरा क्वेश्चन ऑटोमेटिक रिवाइज हो जाएगा। और बात आई कि चलिए अब हम लोग इसको रिवाइज करते चलते हैं, तब क्वेश्चन देख लेते हैं वन थ्री फोर और फाइव कैसे सॉल्व करेंगे, तब बात करेंगे टू में क्या क्या क्वेश्चन आपके लिए इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पे बात करें यदि हम इसका पहले क्वेश्चंस का, तो क्या कह रहा, find the zeros of following quadratic polynomial. कह रहा क्वाड्रेटिक polynomial का क्या निकालना है, जीरोस निकालना है बच्चों। देखो जीरोस निकाला मतलब उसको फैक्टराइज करके या कोई ऐसी वैल्यू रखे जिससे उस polynomial की वैल्यू क्या हो जाए, जीरो हो जाए। अब आपके पास जो क्वेश्चन है वह यही है, x square minus two x minus eight, यही दिया है polynomial. कह रहा find the zeros of the quadratic polynomial and verify the relation between zeros and coefficient. Zeros और कोफिशिएंट में क्या रिलेशन होता है उसको भी आप वेरीफाई करिए। तो देखिए ये था आपका polynomial, यही polynomial आपको गिवन है। तो यदि हम जनरल क्वाड्रेटिक polynomial देखें तो हम क्या लिखते हैं, हम लिखते हैं a x square plus b x plus c. General तो क्वाड्रेटिक polynomial यही है, लेकिन हमारा जो polynomial वह यह दिया हुआ है, तो दोनों से कंपेयर कर लीजिए। ए के जगह पे कितना है, वन है, बी के प्लेस पे देखिए कितना है बच्चों, टू है, सी के प्लेस पे देखिए कितना है, माइनस एट है। ये चीजें तो आपको दिया हुआ है। ये तो हो गई, यही है हमारा कोफिशिएंट, क्योंकि जो वेरिएबल के पहले दिया होता वही कोफिशिएंट होता। अब बात आई जीरोज कैसे फाइंड करोगे, तो जीरोज फाइंड करने के लिए इस polynomial का फैक्टर करिए। पहले इन दोनों का मल्टीपल, तो यहाँ वन है, तो माइनस एट का वन में मल्टीपल करोगे कितना आ जाएगा, माइनस एट आएगा। माइनस एट का दो फैक्टर करिए और जोड़ने पे या घटाने पे यही आ जाएगा, क्योंकि माइनस एट है तो एट का और दो फैक्टर किया, फोर और टू हो गया, एट हो गया। यहाँ पे माइनस है इसलिए बड़े वाले का सिंबल माइनस लगाया और छोटे वाले का सिंबल प्लस। देखो अब माइनस फोर इंटू टू कितना, प्लस टू कितना गया, माइनस एट आ गया, और जोड़ने पे क्या आ गया, टू एक्स आ गया। अब आप चाहो तो इसके जगह क्या लिख सकते हो, polynomial के जगह आप आसानी से x square minus four x plus two x minus eight लिख सकते हो। ये देखो वैल्यू भी माइनस टू एक्स के बराबर है। या आप इसको फैक्टराइज करो, यदि मुझे फैक्टराइज करना हो तो मैं बगल में एक्स लगाऊं, देखो दो फैक्टर मिल गया, सेम वहां भी आएगा। देखिए आइए कैसे आएगा देख लेते हैं।
इन दोनों में देखिए क्या कॉमन है, तो x common है बच्चों, दोनों में कितना कॉमन है, x common है, तो हमने x common ले लिया। जब x common ले लिया तो x से इसको भाग देंगे, कितना आएगा, x बचेगा, माइनस x से फोर, x को डिवाइड किया कितना आ गया, फोर आ गया, तो x minus four हो गया। ठीक, अब बात आती है आगे, इधर आ जाइए, इधर टू कॉमन ले लीजिए, तो टू से टू एक्स को डिवाइड करोगे x हो जाएगा, माइनस लगाओगे टू से एट को डिवाइड करेंगे कितना आएगा, फोर आएगा, x minus four दोनों जगह है तो उसको भी हम कॉमन ले लेंगे। अब कितना बच जाएगा, x plus two. यहाँ पे क्या रखने पे जीरो हो जाए यह फाइंड करना है, तो वही हमारा जीरोज होता है। तो जीरोज के लिए एक बार कर लो तो x equal to कितना आ गया, फोर, यही क्या हो जाएगा, अल्फा। इधर आ जाइए, एक बार x plus two equal to zero, तो x equal to कितना आ गया, माइनस टू, यही क्या हो गया आपका, बीटा हो गया। अब अल्फा भी मिल गया, बीटा भी मिल गया, कोफिशिएंट भी मिल गया। अब रिलेशन को आपको वेरीफाई करना है। तो रिलेशन क्या होता है, यदि मैं उसकी बात करूं तो पहला होता है alpha plus beta equal to minus b by a. पहला क्या होता है, alpha plus beta equal to minus b by a. तो अल्फा के जगह कितना रख दोगे, फोर, कितना आया था, फोर आया। बीटा के प्लेस पे कितना आया, माइनस टू आ गया, equal to minus b by a. Minus b के प्लेस पे कितना है, माइनस टू है बच्चों। तो जो वैल्यू है ना वही रखना है, उसमें कोई भी चेंजेस नहीं करना है। वन के प्लेस, सी के प्लेस पे, यहाँ पे ए के प्लेस पे कितना रख दोगे, वन रख दोगे। यहाँ आ जाओ, फोर प्लस इंटू माइनस क्या आ गया, माइनस टू, माइनस माइनस क्या आ गया, प्लस टू। इधर भी देखिए टू, इधर भी देखिए टू। पहला क्या हो गया, वेरीफाई हो गया। अब बात आती है सेकेंड हमारा रिलेशन क्या है, तो आप जानते हो alpha into beta equal to c by a. Alpha four beta minus two रख दीजिए, four into minus two. C के प्लेस पे देखिए कितना रखोगे बच्चों, माइनस एट रखेंगे। सी के प्लेस पे कितना रखेंगे, माइनस एट। बात आई ए के प्लेस पे क्या रखेंगे, तो बच्चों ए के प्लेस पे वन रख दो। जो वैल्यू आपके पास है, इधर भी आ गया माइनस एट, राइट उधर भी आ गया राइट साइड भी माइनस एट, दोनों हो गया। इजीली हमने देखा कि सबसे पहले हम आसानी से ये काम करेंगे। एग्जाम में जब आप करिएगा तो पहला भी इसके नीचे रखिएगा, दूसरा भी उसके नीचे लाके रखिएगा, क्योंकि यहाँ पे नीचे जगह कम है इसलिए हमने उसे साइड में कर दिया। तो इजीली आप ऐसे क्वेश्चन को कर सकते हो। अब इसके बाद हम आपसे बात करेंगे क्वेश्चन नंबर इसका वन का थ्री वाला कैसे करेंगे, क्योंकि वह भी क्वेश्चन आपसे एग्जाम में पूछ सकता है, क्योंकि इसमें थ्री को बीच में लिया लिखा है, इसीलिए कुछ बच्चे कंफ्यूज होते हैं। उसी कंफ्यूजन को हम दूर करेंगे, कैसे उसको आप आसान बना लो कि कैसे आसानी से आप उसे कर सकते हो, ये भी हम बात इसी में कर लेंगे।
चलिए अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर से फर्स्ट के सी के बारे में। सी हमारा क्या कह रहा है, सी कह रहा है कि इसको वेरीफाई करिए। जो सी वाला क्वेश्चन है मीन्स polynomial जो आपको गिवन है वो क्या है, six x square minus three minus seven x, यह polynomial दे दिया। यहाँ पे थ्री बीच में दे दिया, इसीलिए बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं, अक्सर एग्जाम में गलती कर देते हैं। तो हमें क्या करना है, इसको क्रम से सजा लेना है। जब आप क्रम से सजाओगे ना, मिलेगा क्या, six x square minus seven x minus three. अब देखिए चीजें आपको दिख रही होंगी। इसको आप जनरल जो हमारा क्वाड्रेटिक polynomial है उससे आप कंपेयर कर लीजिए। इससे जब आप कंपेयर करोगे तो आपको चीजें दिखाई देंगी। A equal to कितना आ जाएगा सिक्स, बी इक्वल टू कितना आ जाएगा minus seven, c equal to कितना आ जाएगा माइनस थ्री आ जाएगा। तो देखो इजीली मिल गया, ए बी सी की वैल्यू मिल गई, मतलब ये कोफिशिएंट तो हमें मिल गया। अब बात आती है हमें क्या चाहिए, जीरोस का मान चाहिए कि जीरोस की वैल्यू हम कैसे निकालें। तो जीरोस निकालने के लिए फिर वही काम फैक्टराइज करना है। फैक्टराइज करने के लिए आपसे बताया इन दोनों का क्या करते हैं मल्टीपल। सिक्स इंटू थ्री कितना आ जाएगा एटीन, माइनस एटीन है क्योंकि प्लस और माइनस मिलके माइनस हो जाएगा। नाइन टू जा एटीन, नाइन और टू जा एटीन। देखो यहाँ पे निगेटिव है तो बड़ा वाला निगेटिव कर दो, छोटा वाला पॉजिटिव कर दो। अब देखो polynomial आपको px equal to क्या मिल गया, six x square minus nine x plus two x minus three. देखो इजीली हमने इसको कर दिया, एक्सपेंड कर दिया। अब इसी को बोलते हैं मिडिल टर्म स्प्लिटिंग, मतलब मिडिल टर्म को हमने जो सिंगल था उसको दो टर्म में बदल दिया, क्योंकि तीन में हम कुछ कॉमन नहीं ले सकते थे, अब चार हो गया, आसानी से कर सकते हैं। तो इन दोनों में इन दोनों में देखो कुछ कॉमन मिल जाएगा। इन दोनों में देखेंगे तो थ्री एक्स कॉमन आ जाएगा। कितना कॉमन आएगा, थ्री एक्स आ जाएगा। तो यहाँ क्या बच गया, एक्स। थ्री से इसको डिवाइड करिए, थ्री थ्री जा नाइन, और यहाँ पे डिवाइड करोगे थ्री टू जा सिक्स, हाँ टू एक्स माइनस थ्री। यहाँ पे आइए दोनों में वन कॉमन ले लीजिए तो टू एक्स माइनस थ्री। अब टू एक्स माइनस थ्री दोनों में है तो उसको लिख लेते हैं पहले, बचेगा कौन, फर्स्ट में बचा थ्री एक्स और यहाँ बच गया वन। एक बार फर्स्ट वाला zero means two x minus three equal to zero, तो एक्स इक्वल टू कितना आ जाएगा थ्री बाई टू। यह वैल्यू किसका हो गया, अल्फा का। ऐसे ही three x plus one equal to zero means x equal to minus one by three, यह वैल्यू किसका हो गया, बीटा का।
अल्फा मिल गया, बीटा मिल गया, फिर वहीं पीछे चले जाइए। पहला रिलेशन क्या, alpha plus beta equal to minus b by a. दूसरा रिलेशन क्या, alpha into beta equal to c by a. अब देखो अल्फा बीटा मिला हुआ है, ए बी सी मिला हुआ है, जैसे पिछले क्वेश्चन में किए थे वैसे आप यहाँ भी कर सकते हो आसानी से। सिर्फ यहाँ वैल्यू पेस्ट करो, दोनों को रिलेशन देख लो, दोनों साइड सेम आएगा। सेम आ गया मतलब वेरीफाई हो गया। सेम ऐसे हमें फोर का भी करना है और फाइव का भी क्वेश्चन को देखते हैं, क्योंकि आप मुझे पता है अब आप पिछले क्वेश्चन को देख लिए होंगे, इधर वाला काम आप आसानी से कर सकते हो। तो एकदम देखो आसान है। अल्फा के जगह क्या रखोगे, थ्री बाई टू, कितना रखोगे, थ्री बाई टू प्लस लगाओगे, बीटा के जगह कितना रख दोगे, minus one by three, minus b के प्लेस पे आप कितना रखोगे, माइनस सेवन, ए के प्लेस पे आप कितना रख दोगे, सिक्स रख दोगे। देखो इजीली आप इसको कर सकते हो। Three by two plus into minus क्या आ जाएगा, माइनस आ जाएगा। यहाँ क्या आ गया, minus minus plus seven by six. यहाँ भी देखो एल सी एम ले लीजिए, एल सी एम लोगे थ्री टू जा सिक्स, थ्री थ्री जा नाइन, नाइन माइनस टू कितना हो गया, सेवन, सेवन बाई सिक्स। देखो दोनों तरफ इक्वल आ गया। सेम उधर भी वैसे मल्टीपल करोगे तो भी आपको वैल्यू आसानी से मिल जाएगा, क्योंकि मल्टीपल करोगे तो माइनस थ्री बाई सिक्स आ जाएगा, मतलब इधर कितना आएगा माइनस थ्री बाई सिक्स। उधर देखो सी की वैल्यू कितना है माइनस थ्री, और इधर देखिए ए की वैल्यू सिक्स, दोनों साइड इक्वल आ गया, क्योंकि मल्टीपल देखो यहीं कर लो, थ्री वन जा थ्री माइनस थ्री, टू थ्री जा सिक्स, आसानी से आपको वैल्यू मिल जाएगा। देखो हमें चीजों को सीखते हुए आगे बढ़ना है, क्योंकि गलतियां भी नहीं करनी है हमें एग्जाम में, एकदम क्रम से चलना है, क्रम से। इसके बाद दोनों लिख दोगे नंबर आपको पूरा मिल जाएगा। तीन नंबर का क्वेश्चन आता है यहाँ से, इसलिए आप यहाँ पे सीख के जाइए। छोटा सा एक्सरसाइज है, छोटे से क्वेश्चन है, बहुत आसान से पूछता है, इसलिए यहाँ पे गलती करने से बचिएगा। हम तो इतने कहेंगे गलती करने से बचिएगा, क्योंकि बहुत आसान क्वेश्चन यहाँ से आता है, इससे आसान कुछ नहीं मिलेगा आपको। यहाँ से आपको छह से सात नंबर का आसानी से मिल जाएगा। चलिए अब हम लोग बात करते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला जो हमारा है, जो हमने कहा था इसका फोर्थ वाला क्वेश्चन, वह जो है और आसान है। वह आपसे कहता है कि four u square plus eight u. देखो जब हम अगले क्वेश्चन की तरफ आगे बढ़ते हैं ना, यहाँ वेरिएबल को क्वेश्चन में बदल दिया है। जब वेरिएबल बदल देता है तो बच्चों को लगता है अरे ये कुछ नया आ गया। नहीं भाई, यहाँ जहां पे वेरिएबल वहां x था ना, यहाँ वेरिएबल u आ गया, तो वहां polynomial पी एक्स था तो यहाँ पी यू हो गया। यहाँ गलती से आप पी एक्स मत लिखिएगा, नहीं तो पूरा का पूरा क्वेश्चन गलत कर देगा एग्जामिनर। तो पी एक्स है तो पी एक्स की जगह यहाँ पी यू हो गया। तो अब इसको समझो ऐसे लिख लो, a u plus b u plus c, polynomial हो गया। अब ए के यहां बगल में जीरो लगा दो, कंपेयर कर लो, ए इक्वल टू कितना आ गया फोर, बी इक्वल टू कितना आ गया एट, सी इक्वल टू कितना आ गया जीरो। देखो इजिली तो आपको कंपेयर करके वैल्यू मिल गया, ये तो कोफिशिएंट मिल गया। अब बात आई जीरोस कैसे निकाले, तो जीरोस के निकाले जो पीयू दिया था ना इसको फैक्टराइज करिए। इन दोनों में देखिए कुछ कॉमन है, कितना कॉमन है, फोर you common है, तो you plus two हो गया। एक बार पहला you zero, एक बार दूसरा वाला ब्रैकेट जीरो, तो u equal to कितना आ गया माइनस टू। यहाँ पे जो जीरो है ना इसको अल्फा मान लो और इसको क्या मान लो, बीटा मान लो। फिर वहीं आ जाइए, पहला relation alpha plus beta equal to minus b by a. तो अब अल्फा आपका जीरो, बीटा आपका minus two equal to minus b by a. Minus b मतलब बी की वैल्यू कितना है एट है और बाई फोर, ए की वैल्यू फोर। बच्चों देखो गलती नहीं करनी, गलती हमसे यही छोटी छोटी होती है, हम इन छोटी गलतियों से बच गए, सारा काम हमारा ओके हो गया। फोर से डिवाइड कर दीजिए माइनस टू, देखो कितना आसान से वैल्यू मिल गया। दूसरा आप इसमें जानते हो, दूसरा आपका क्या होता है, alpha into beta equal to c by a. तो अल्फा के जगह पे हमारा कितना है जीरो है, बीटा के जगह पे आपको माइनस टू है, और इधर देखिए सी के प्लेस पे क्या है जीरो है, ए के प्लेस पे कितना फोर, दोनों साइड जीरो। देखो एग्जाम में ऐसे क्वेश्चंस आ जाते हैं तो तब आपको गलती नहीं करनी है, बचना है। गलतियों से बच गए ना एग्जाम अपने आप अच्छा हो जाएगा। हमें इन सब चीजों को देखते हुए चलना, छोटी छोटी चीजों को ध्यान में रखोगे गलतियां अपने आप नहीं होंगी। इसके बाद जो है टी स्क्वायर माइनस फिफ्टीन, देखो ये भी क्वेश्चन कई बार पूछा हुआ है तो इसलिए इसको भी हम देख लेते हैं, इसको आप कैसे करोगे। T square equal to fifty square minus fifteen, जो अगला polynomial है वह दिया है t square minus fifteen, same वही कह रहा है, वेरीफाई करिए टी स्क्वायर माइनस फिफ्टीन ये दिया हुआ है। तो यहां देखो क्या दिया है आपको, समझो इसका जनरल जो फॉर्म बनाओगे ना वो क्या बनेगा, A t square plus B t plus c, means b वाला टी की वैल्यू जीरो है, इसको आप ऐसे लिख सकते हो t square plus zero into t minus fifteen. अब देखो यहां पे दिख गया a equal to one, b equal to zero, c equal to minus fifteen. देखो कितना आसानी से आपको वैल्यू मिल जा रहा है, a मिल गया, b मिल गया और c मिल गया। इसको फैक्टराइज कर लीजिए तो आपको अल्फा और बीटा मिल जाएगा। क्या है टी स्क्वायर माइनस फिफ्टीन, क्या लिख सकते हो इसको टी स्क्वायर, इसको लिख सकते हो रूट फिफ्टीन का होल स्क्वायर। तो देखिए a square minus b square, तो एक ब्रैकेट में a minus b दूसरे ब्रैकेट में a plus B आपको आसानी से मिल जाएगा। ठीक है, a plus B आसानी से मिल जाएगा। अब देखो एक बार पहला जीरो, तो जब पहला वाला जीरो करोगे तो क्या हो जाएगा, t equal to under root fifteen, इसको मान लो अल्फा, यही आपका अल्फा है। दूसरा आइए t plus root fifteen equal to zero, तो t equal to कितना आ गया, माइनस रूट फिफ्टीन, इसको आप बीटा मान लीजिए। तो आपको अल्फा भी मिल गया, बीटा भी मिल गया। अब आप रिलेशन जानते हो, पहला क्या होता है, alpha plus beta equal to minus b by a. तो अल्फा की वैल्यू दिया रूट फिफ्टीन, बीटा की वैल्यू क्या दिया, माइनस रूट फिफ्टीन। बी की वैल्यू देखो यहाँ पे दिया हुआ है, बी की वैल्यू हमने कितना निकाला, जीरो, जीरो बाई वन। बच्चों देखो गलती यही नहीं कर रही है, यहाँ पे आपको ध्यान रखना बी की वैल्यू, क्योंकि यहाँ बी की ही वैल्यू निकालने में बच्चे गलती करते हैं, इसीलिए एग्जाम में पूरा क्वेश्चन गलत हो जाता है। तो अब आ गया जीरो बाई वन, तो यहाँ देखो माइनस फिफ्टीन यहाँ आया root fifteen plus into minus minus हो गया, और इधर जीरो, तो इधर भी जीरो, लेफ्ट भी जीरो, राइट भी जीरो, चीजें आसानी से मिल गया। तो गलतियों को बच गई, यहां यदि गलती कर दी होते तो यहां हमसे गलत आ जाता, पूरा क्वेश्चन गलत, सब कुछ सही करते हुए भी हमने गलती कर दी, तो उससे बचाना है। दूसरा क्या कह रहा, alpha into beta equal to c by a. Alpha into beta means root fifteen into minus root fifteen equal to c by a. C आपका कितना है बच्चों, माइनस फिफ्टीन है, तो c की वैल्यू है माइनस फिफ्टीन बाई और a की वैल्यू वन। तो यहाँ भी देखो आ गया माइनस फिफ्टीन, क्योंकि माइनस का plus minus minus square root हट जाएगा, इधर भी सेम वैल्यू, इजिली आपको आंसर दे दिया। तो ये तो हमारा फर्स्ट क्वेश्चन था। फर्स्ट एक्सरसाइज जो टू पॉइंट टू के पहले क्वेश्चन से इतना क्वेश्चन करके चले जाते हो तो आपको आसानी से तीन नंबर मिल जाएगा। बात आती है दूसरे क्वेश्चन की, यहां से भी दो नंबर का क्वेश्चन आता है, हर बार आता है, कहता है क्वाड्रेटिक इक्वेशन बना के दिखाइए, और ये दो नंबर में हर बार आता है। अब यहां से अलग अलग टाइप के क्वेश्चन पूछता है। आपके यदि बुक से क्वेश्चन पूछता है तो जो पूछेगा वो है पहला क्वेश्चन जो है आपका, दूसरे का पहला, इसका पांचवा, और कभी-कभी छठा भी पूछा हुआ है। पहला, पांचवा और छठा। यदि आप इन तीनों को करके जाते हो तो आप आसानी से कर ले जाओगे। होता क्या है, कैसे करते, इसको देखते हैं। जो polynomial का फॉर्मूला एक बताया गया होगा आप लोगों को कि x square minus sum of the zeros into x plus product of the zeros, यही है।
इसी फॉर्मूले को यूज करते हुए हम दूसरा करते हैं। आइए चलिए क्वेश्चन पढ़ते हैं, क्या कह रहा है, अभी बड़े आसानी से आपको समझ में आ जाएगा। कह रहा find the quadratic polynomial is with given number is the sum and product of the zeros। कह रहा है पहला क्वेश्चन जो दिया है सम ऑफ the zeros दिया है and product of the zeros दिया है। मींस आपसे कह रहा है sum of the zeros one by four product of the zeros minus one है। देखो कभी कभी एग्जाम में जीरोस दिया होता है, सम नहीं दिया होता, तो आपको वहां पे दोनों को पहले जोड़ना होगा, दोनों का गुणा करना होगा, फिर यहाँ वैल्यू रखना। क्वेश्चन को थोड़ा ध्यान से पढ़ना, क्योंकि हमारे एन सी ई आर टी में सम ऑफ the zeros और प्रोडक्ट ऑफ the zeros दिया है, बच्चे यही समझे रहते हैं और एग्जाम में जीरोस दे देता है, सम ऑफ the zeros नहीं, खाली जीरोस दे देता है, तब आप गलती कर जाओगे। तो ऐसे क्वेश्चंस के लिए हम आपको दिक्कत नहीं हो इसलिए हमने ऑब्जेक्टिव जो मेरा वीडियो है इसका उसमें बना दिया है, आप उसको थोड़ा देख लेंगे तो आपको पूरा का पूरा क्वेश्चंस के कंफ्यूजन दूर हो जाएंगे। आइए चलिए करके देखते हैं। अब यही जो हमारा polynomial है इसको लिखेंगे x square minus alpha plus beta के जगह वन बाई फोर प्लस लगाएंगे अल्फा इंटू बीटा के जगह कितना रख देंगे माइनस वन। अब क्या करोगे आप, एक्स स्क्वायर देखो माइनस है यहाँ पे प्लस है तो मल्टीपल भी माइनस ही हो जाएगा, x by four plus minus minus हो गया, प्लस इंटू माइनस क्या आ जाएगा माइनस। चीजों को थोड़ा सा मतलब कॉन्फिडेंस में लेंगे कि हमें सिंबल का कहीं गुणा करने में गलती तो नहीं हो रही है, ये चीजें ध्यान रख लेना। एग्जाम में थोड़ा थोड़ा बारीकी करना बहुत ज्यादा जरूरी है। फोर एल सी एम ले लो, फोर एल सी एम लोगे तो यहाँ क्या आ जाएगा four x square minus x, four यहाँ देखो वन होगा तो फोर यहाँ भी आ जाएगा माइनस फोर। अब बात आई इसको कैसे लिखें, वन बाई फोर ब्रैकेट लगाओ, ऊपर वाले को पूरा रख दो, four x minus x minus four, यहां तक हो गया। अब इसको अगली बार इसको देखो वन बाई फोर क्या कोई नंबर है, नंबर है तो कांस्टेंट है और हमसे polynomial पूछ रहा है तो कांस्टेंट लगा दो, four x square minus x minus four, यही एक लाइन लिख देना where k equal to one by four, मतलब कोई कांस्टेंट नंबर है उस नंबर को हम कितना लिख दिए वन बाई फोर के बराबर, तो इजीली हमें polynomial मिल गया। देखो बचना है हमें, बचते हुए काम करना है। अब आप चाहो तो question number five, question number six पे काम कर सकते हो, बहुत आसान है, वो भी सेम इसी तरह से ही करना है। क्वेश्चन नंबर फाइव क्या कह रहा है उसको देखते हैं, उसके बारे में बात करते हैं। कह रहा है कि find the polynomial, quadratic polynomial वो sum of the zeros and product of the zeros are, क्या है one by four minus one by four and one by four. Means आपसे कह रहा है alpha plus beta equal to minus one by four, alpha into beta equal to one by four, यह गिवन है। तो आप वैल्यू बताइए polynomial की, कुछ नहीं करना है, सिर्फ ऊपर वाले में वैल्यू रख देना है। देखिए कुछ बच्चे क्या करते हैं ना कि यही गलत लिख देते हैं तो पूरा का पूरा गलती हो जाती है। तो आपको गलती से बचते हुए आपको याद रख लेना है, एक छोटा सा फॉर्मूला है, आसानी से याद भी हो जाएगा, इसलिए इतना। यदि आप इतना ही रख के चले आते हो ना तो आधा नंबर मिल जाएगा, यदि आप पूरा सोल्यूशन करते हो तो पूरा नंबर मिल जाएगा। तो अब यहाँ पे आ जाओ, क्या हो जाएगा, देखो माइनस माइनस क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा, x by four plus one by four, यहाँ भी फोर एल सी एम ले लो तो क्या हो जाएगा, four x square plus x plus one. अब इसको वन बाई फोर को बाहर लिख दो, four x square plus x plus one, ये चीजें आ जाएगा। अगले लाइन में वन बाई फोर को के मान लेना और काम वही पिछला वाला। तो चीजें आसान है। यहाँ पे आप इसको हटा के के लिख देना, means k into four x square plus x plus one where k equal to one by four. देखो इजी बनाओ आप, हमेशा डिफिकल्ट हमें नहीं बनाना है, इजी बनाना है। पांचवा देखो और आसान है, क्या करा, अल्फा प्लस बीटा के जगह फोर रख दो, यहाँ वन रख दो, तो क्या आ जाएगा, x square minus four x plus one. Easy आपको आंसर मिल जाएगा। तो आप इस तरह से आप इस चैप्टर्स को आसानी से कर सकते हो। और आपको यदि इसका ऑब्जेक्टिव जो मेरा क्लास है उसको पूरा देख लेते हो तो यहाँ से क्वेश्चन उससे बाहर आने के चांसेस बहुत कम होते हैं। पूरा का पूरा क्वेश्चन जो आपके एग्जाम में आएगा वो आपको आसानी से मिल जाएगा।